तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम पंखे के लिए कौन सा Fastener लगाएंगे और झूले के लिए कौन सा Fastener लगाएंगे। इन दोनों में से कौन सा Fastener हम यहाँ पर लगाने वाले हैं, किस चीज़ के लिए लगाएंगे, ये मैं सब कुछ आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं कि आपको आपको आप किस तरह का Fastener कहाँ लगाएंगे। तो चलिए मैं आपको एक एक करके आप बता देता हूँ यहाँ पर। तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि मेरे पास में दो तरह के Fastener है, इसे मैं साइड में कर देता हूँ, ठीक है। मेरे पास में आप देख सकते हैं कि दो तरह के Fastener है। तो ये Fastener हम कहाँ पे लगाएंगे, ये सब कुछ मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप यूट्यूब पे सर्च मार के हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख दीजिए, और आपको रिकमेंडेशन में वीडियो मिले तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए, ठीक है। चलो अभी हम बढ़ते हैं हमारे मेन टॉपिक के ऊपर कि जो हमारा मेन टॉपिक है, इस Anchor Bolt को हम कहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन सा Anchor Bolt को कहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम अभी बात करते हैं कि ये जो Anchor Bolt है, ये जो हमारे पास में दो तरह का Anchor Bolt है। यहाँ पर मेरे पास में आई टाइप वाला Anchor Bolt है और यहाँ पर मेरे पास में पिन टाइप वाला Anchor Bolt है, Anchor Bolt, ठीक है। तो दोनों का वर्किंग मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा कि आपको कौन सा लगाना चाहिए इस दोनों में से, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारे पास में एक ये दस एम एम वाला Anchor Bolt है, पिन टाइप वाला, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिन टाइप वाला Anchor Bolt क्यों कहा जाता है कि आप देख सकते हैं कि इसके साथ में एक पिन आती है जो कि इस तरह से इसके अंदर लगती है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि इस तरीके से पिन आती है जो कि इसके अंदर में यहाँ पर लगती है कि आप जब भी दीवार पे होल करते हो, इसके लिए मैं बता दूं कि ये जो पिन टाइप वाला जो Anchor Bolt आता है दस एम एम का, उसके लिए हमें जो ड्रिल बिट होती है वो भी दस एम एम की इस्तेमाल करनी पड़ती है। लेकिन इसके लिए जो ये जो हमारे पास आई टाइप Anchor Bolt है, इसके लिए ये दस एम एम वाला ही है। आप देख सकते हैं कि इसका साइज़ जो है काफ़ी डिफरेंट है, ठीक है। इससे तकरीबन दो गुना साइज इसका है, ठीक है। तो इसके लिए हमें जो बीट होती है वो सोलह एम एम की इस्तेमाल करनी पड़ती है। ये दस एम एम वाला Anchor Bolt है, दस एम एम वाला जो Fastener है उसके लिए हमें ये सोलह एम एम की बीट यहाँ पर इस्तेमाल करनी पड़ती है। अगर आपको देख रहा हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर सोलह लिखा हुआ आपको दिखाई देगा, ठीक है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, ये देखिए यहाँ पर आपको सोलह लिखा हुआ दिख रहा है, ठीक है। ये हमारे इस Fastener के लिए, आई बोल्ट Fastener के लिए सोलह एम एम का बीट लगेगा, जो कि हमारा दस नंबर वाला Fastener होगा आई बोल्ट, और यही सेम दस नंबर वाला Fastener होगा पिन टाइप का, जो पिन टाइप का, उसके लिए हमें दस एम एम वाली ही बीट यहाँ पर लगेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पर दस एम एम वाला Anchor Bolt है, यहाँ पर आप पिन टाइप वाला देख सकते हो, इसको दस एम एम की बीट क्यों लगेंगी। जितने भी पिन टाइप वाले Anchor Bolt रहेंगे, जितने भी पिन टाइप वाले Anchor Bolt रहेंगे उस पर आपको जितने भी एम एम का Anchor Bolt लेंगे पिन टाइप वाला, उसमें आपको उतने ही एम एम की बीट लगेंगी। लेकिन आप जब आप आई टाइप वाला Fastener लेंगे तो उसको आपको दस एम एम वाला एंकर बोल्ट के लिए आपको सोलह एम एम की बीट लगेंगे, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि दोनों में से सेफ कौन सा है लगाने के लिए, ठीक है। तो मैं इस बीट को यहाँ पर साइड में कर देता हूँ और यहाँ पर मैंने टेप भी लाया हुआ, तो टेप किस लिए है यहाँ पर मैं ये भी आपको बता दूंगा आगे वीडियो में। तो चलिए मैं आपको अभी बता देता हूँ कि जब भी हम अभी आप देखिए कि यहाँ पर इसके साथ में हमें एक पिन मिली हुई है। जब भी हम दीवार पर ड्रिल करेंगे ड्रिल मशीन की सहायता से, तो क्या होगा कि हम ये Fastener जो है, यानी ये पिन टाइप वाला Fastener जो है, हम सीलिंग के अंदर है या दीवार के अंदर आपको जहाँ पे भी लगाना है इसको इतने साइज का हम यहाँ पर ड्रिल कर देंगे, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ कि आपको साइज किस तरह से नापना है यहाँ पर, मैं आपको ये बता देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको, मैं इसको थोड़ा सा ओपन कर देता हूँ, यहाँ पर आपको थ्रेड दिख रही है, ठीक है। यहाँ पर आपको थ्रेड दिख रही है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये आपको थ्रेड तक ऐसा बीट लेना है, थ्रेड तक आपको यहाँ पर मार्किंग कर देना है। फिर उसके बाद में <coughs> उसके बाद में आपको इस टेप की सहायता से यहाँ पर मार्किंग कर देना है, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पर मार्किंग कर दे रहा हूँ इस टेप की सहायता से, मैंने यहाँ पर मार्किंग कर दिया टेप की सहायता से। तो आप देख सकते हैं कि मेरा तकरीबन यहाँ पर मार्किंग सही हो चुका है। आपको इतना ही इतना ही ड्रिल करना है इस बीट की सहायता से। या या आपको यहाँ पर हैमर ड्रिल मशीन लगेंगी, आपको यहाँ पर हैमर ड्रिल की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप क्या करेंगे, तो इतना ही ड्रिल आप, इतने ही साइज़ का ड्रिल आप, आप जो आपको सीलिंग पे करना है या फिर आपकी दीवार पे करना है, आप वो कर सकते हैं। फिर इस ड्रिल होने के बाद में आप क्या करोगे, तो इसके अंदर में जो पिन होती है, ये पिन होती है, ये पिन यहाँ पर आप डाल दूंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से डालने के बाद इसको आपको हैमर से ठोक देना है, थोड़ा अच्छा हैमर कर देना है, जब तक कि ये बीट पूरा यहाँ तक अंदर न चला जाए, यहाँ तक। तो क्या होगा कि जब ये बीट पूरा अंदर चला जाएगा तो आप देख सकते हैं कि <coughs> यहाँ पर एंकर बोल्ट में आ, कुछ यहाँ पर कट लगे हुए, यानी कि प्लस का कट यहाँ पर लगा हुआ है। तो क्या होता है कि जब भी हम इस एंकर बोल्ट को यानी कि ये पिन को इसके अंदर ढकेल देंगे तो ये क्या होगा कि ये इस तरीके से यहाँ से ओपन हो जाएगा। यहाँ से ओपन होगा मतलब क्या होगा, इस तरीके से यहाँ से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से ओपन होने के बाद में क्या होगा कि हमारा जो सीलिंग में है वो सीलिंग में अच्छे से ये टाइट हो जाएगा। उसके बाद में आपको ये बोल्ट खोल देना है। ये बोल्ट खोलने के बाद में आपको ये जो डी क्लैंप है, ये डी क्लैंप यहाँ पर लगा देना है। फिर ये डी क्लैंप लगाने के बाद में आपको इस तरीके से ये नट यहाँ पर कस देना है। तो ये नट कसने के बाद में क्या होगा कि आपका ये क्लैंप लग जाएगा। लेकिन क्या ये लगाना सेफ है, मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, ठीक है। फिर उसके बाद में हम आते हैं इस तरफ, यानी कि ये जो हमारा एंकर बोल्ट है, ये Fastener है, आई टाइप Fastener, इस तरफ, इसके तरफ आते हैं। तो इसके लिए हमें सोलह एम एम का जो बीट लगेगा यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं कि जहाँ तक हमारा जहाँ तक हमारा वॉशर है वहाँ तक हमें ड्रिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मार्किंग कर देते हैं यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं कि हम यहाँ पर टेपिंग टेपिंग कर दे रहे हैं यहाँ पर। इस तरीके से आपको टेपिंग करना है, जैसे कि हमने पहले वाले एंकर बोल्ट के लिए यहाँ पर टेपिंग किया था, ठीक है। जो टेपिंग करने के बाद में आप देख सकते हैं कि जो हमारा जो ये हमारा जो fastener का जो साइज़ है वो उतना ही यहाँ पर हमने टेपिंग किया हुआ है, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, इससे हम जब भी ड्रिल करेंगे तो इसको हम क्या क्या करेंगे, जब भी आप आप मैं अभी आप, आपको ड्राइंग करके दिखा देता हूँ कि समझिए हमारी ये सीलिंग है, ठीक है। ये सीलिंग के बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा जो हैमर बीट है, तो आप समझिए कि हमारा हैमर बीट इधर तक हमारा हैमर बीट ने ड्रिल कर दिया, ठीक है। यहाँ तक हमारा हैमर बीट ने ड्रिल कर दिया सीलिंग के अंदर में। तो अभी हम क्या करना है कि जो हमारा जो हैमर बीट है उसको हमें क्या करना है कि थोड़ा सा इस तरफ मूव करना है, थोड़ा सा इस तरफ मूव करना है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, ये यहाँ से थोड़ा सा हम मूव कर दिया आपने, यानी कि ये इस तरह के आपको ड्रिल मशीन को हिला देना है। क्यों हिला देना मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, ताकि हम जब भी ये हमारा एंकर बोल्ट हम इस होल के अंदर डाल देंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम हम हमारी थोड़ी जगह बची हुई है। जगह किस लिए बची हुई है ये मैं आपको भी बताऊँगा। जब भी हम इसको टाइट करेंगे, इस तरीके से टाइट करेंगे, ठीक है, इस तरीके से हम टाइट करेंगे तो आप देख रहे होंगे कि ये जो डिस्टेंस है थोड़ा थोड़ा कम होते जा रहा है, यानी कि ये देखिए आप, ये डिस्टेंस यहाँ पे थोड़ा सा कम होता जा रहा है। जैसे भी आप इसको फैलाते जाओगे, यानी कि कसते जाओगे, तो ये जो यहाँ यहाँ से ये जो एंड है इसका, ये मोटा होता जाएगा, ये मोटा होता जाएगा, यानी कि ये हमारा यहाँ पर टाइट होता जाएगा अच्छी तरीके से। आप जितना इसको टाइट करोगे ये उतना टाइट यहाँ पर होगा। तो अभी मैं आपको बता देता हूँ कि दोनों में से लगाना सेफ कौन सा है और नुकसान किसके और फ़ायदे किसके ज़्यादा है। आपको इन दोनों में से आपको हमेशा इस तरह का, का जो एंकर बोल्ट है ये इस्तेमाल करना चाहिए। आप इसको पंखे के लिए इस्तेमाल कर सकते हो और झूले के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने आज तक ये वाला एंकर बोल्ट यूज़ किया था मैंने, लेकिन मैं अभी तीन चार साल से यही वाला एंकर बोल्ट यूज़ कर रहा हूँ। इसका कारण क्यों क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसको जो लगाने का तक, तकलीफ काफ़ी ज़्यादा आता है। और आप मैं बता दूँ इसको कि आपको दोनों का कॉस्टिंग एक ही आता है, दोनों का कॉस्टिंग एक ही पड़ता है। यहाँ पे आपको ये पच्चीस रुपये का मिलेगा तो ये भी आपको पच्चीस रुपये का मिलेगा, ठीक है। तो दोनों का कॉस्ट एक ही जैसा है। यहाँ पर तो आपको क्या करना है कि आपको हमेशा इस तरीके का fastener यहाँ पर इस्तेमाल करना है। इस तरीके का fastener आप इस्तेमाल करोगे तो ये क्या होता है कि आप जितना टाइट करते जाओगे ये उतना टाइट यहाँ पर होता रहेगा। अगर वाइब्रेशन भी होता है तो ये हिलता नहीं है, यानी ये निकलता नहीं है बाहर में, ठीक है। <coughs> अगर आप इस तरीके का fastener लगाओगे तो कभी कभी क्या होता है कि आपका फ़ैन जो है वो वाइब्रेट करता है, <coughs> या फिर आपने झूला लगाया हुआ है तो झूले में बच्चे खेलते हैं, झूले पे बैठते हैं तो झूले की वजह से भी ये वाइब्रेट करता है, तो ये क्या हो सकता है, ये कभी भी निकल सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सेफ्टी के लिए कुछ भी नहीं है, जबकि यहाँ पर सेफ्टी के लिए यहाँ पर यहाँ पर पिन दिया हुआ है। आप जितने भी इसको टाइट करोगे ये उतना टाइट यहाँ पर होते जाएगा। अगर बच्चा बैठा है, झूले में बैठा है या पंखा आपका लगा हुआ है, वाइब्रेट कर रहा है, तो ये क्या होगा कि फट से ये निकल जाएगा। तो आप इस तरीके का Fastener इस्तेमाल मत करिए, आप इस तरीके का Fastener इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर होगा, आपके सेफ्टी भी रहेगी और आपका जो झूला है वो भी आप बच्चे बैठेंगे उस पर तो उसके लिए भी सेफ्टी रहेगी। तो आपको इस आपको तो समझ गया होंगे कि आपको कौन सा Fastener यहाँ पर इस्तेमाल करना है। अगर आपको इस तरह के Fastener ख़रीदने हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ पर आप जाइए और अमेजोन से आप वह ख़रीद सकते हैं वहाँ पे। तो वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मिलते हैं हम अभी अगले वीडियो में।